अब दिक्कत क्या है वो बता देता हूं भाई आरा क्या कर्चा है हलो दोस्तों सवागत है आपका एक और नहीं वीडियो में भाई काफी दिन हो गे थे एरियर की कोई वीडियो ही नहीं आ रही थी तो हैरियर की बात करते हैं अच अपनी जो हैरियर है अब चल चुकी है 53,120 औ और इसकी बाई मैं बताता हूं इसकी स्टोरी क्या हो रही थी यह असल में भाई आपको पता ही है मेरी फैमली थोड़ी बड़ी है तो यह फिलाल गाड़ी बाहर रहती थी कुछ दिन से बाहर दी चंडी गड़ी रहती है तो यह गाड़ी जो है भी चल चुकी है 53,000 यानि हम थोड़ी पहली करा लेते हैं वो ड्यू रखी है इससे पहले आपने देखा था भाई इसकी तो इतनी सारी दिक्कत आ रही थी हैरियर में जब से विंड़ी बानी कोई साथ है जब से हमने वो काम करा है न वैसे तो मैं इसके एक डीटेल में वापस वीडियो बनाना चारा बता हूं कि वह जो टाटा हैरियर मुल्ब टाटा मोटर्स है इसकी जो आफ्टर सेल सर्वीस है वो कैसी ज़ो सर्विस करवाने जाते है तो आपको पता है वह इससे पहले हम चंड डीगड कराते थे चंड डीगड में बिल्कोली मजा नहीं आया था इससे पहले मैं आरो तक शूंब पर अपने थोड़ी पर्फॉर्मेंस से रिलेटेड है वह भी इसलिए वरना भी तो पिछे आपको पते पूरा जैने वो चोक हो गया था साइलेंसर क्या हो फिल्टर सब कुछ जो है ब्लो को रखे दे सेम इसके साथ हो रहा है मतलब जैसे हमें ओवर टेक अगरा करने होता है खहीं पर्फॉर्मेंस यह भाई इस गाड़ी में उठती नहीं हो गाड़ी हमने अपनी EGR जो है वो क्लीन करवा इस परफॉर्मेंस जो है उससे पहले जो मैंने गाड़ी तकर वाई थी हमारा 22,000 का कुछ खर्चा आया था उस पर कंपनी में जिसमें वाइरिंग का भी कुछ चेंज वा था क्योंकि कई जो मोड बगर आ है वो भी नहीं लग रहे थे अब तो लग रही है देखो एकानमी ड्राइब मोड अक्टिवेटेड यह रही है और यह अमने इसका जो है पिछ सिल्वर बोक्स आया था वो भी चींज कराया था तो चलते हैं कंपनी में चलते हैं यू निये भाई मैं पूरे दिन महीं बेट वाई इतना खाली है जू निये मैं थोड़ा फ्री है ऐस बारिस का मुसम भी है तो जैसा भी होगा चलते हैं आपर और अपनी गाड़ी को वाँ पे सर्विस पे दे देते हैं तो भाई अमने जो है गाड़ी दे दिया है में यह वैसे चेक अप ही है पैसा पैंड्राइब जरूरी की मतिसमान निकाल लिए है वो सब निकाल लिए भा सब कुछ पैंड्राइब कुछ है नहीं तो इसमें जो है मेन अमारी जैसे ब लद्दाग स्याई तो सारत्षे कव अगरा होगा सर्वी सिक्स्टी पे होएगी जैसे इसकी बाही टाटम है था अथा उनने सिर्फ के बाद कभी परवा लिए कुई उस्टाइमी पंताश पोने सब्सक्राइब करें तो अब यह परफॉर्मेंस की दोड़ी जिक्कत थी तो भी एजी अरब तक नियुगी है क्ली तो हो जाएगी और इंजनोय बगरा जो है सब कुछ हो जाएगा एस्टीमेट जो है वो भी वीडियो के लास्ट में बताऊंगा मैं क्या कुछ है तो चलते है वह अराम सिल कितने वजे तक मिल जाएगी है दो तिन चलो है जा आँ वह शिंगा तो ऐसा ही यह वह तो तो ऐसी बार बाद में होनी है चलो देख ले ना फिर भी बड़ी आ करा दे ना ठीक है इसको चला के दिखाता हूं मैं कि यसा कुछ मुझार है आजकल मेरे को गाड़ी चलाने में एक तो भाई एरियर की कलच भाई मेरे को जैसे ऑटमेटी की बहुत आज़त हो रखिया मैं जब इसको चलाता हो ना मेरे पैर बिल्कुल भाई बस क्या बता हूं बिल्कुल यंदर जाता हूं मैं इसमें सीट में लब आईटीवी मेरी ठीक है यूनिय जिसकी हाइट बड़ी उसके साथ भी रहता ही है भाई हाला कि आज़त तो हो जाती है थोड़े टाइम बाद पर मैं वैसे बदा रहा हूं ऑटमेंटी की मिरको आज अज़ अशी हो रखिया अब मैं इसक सीटी मोड पर चलाने लग रहा हूं सीटी हर जैसे आप इसको स्टार्ट कर के जो है स्टार्ट कर होगे रह बार तो इस आपको सीटी मोड में रखेगी इको मोड पर बॉले आप चल रहा है इसका मोड तो इप अब देखो थोड़ी से ना थोड़ी स्लो हो जाती है आला यह है ना है यह भी गहती है थोड़ा पैसा बचा-लो 19th जो पैसे बचा-लो पर अगर पैसे नहीं बचाने है हमें लगाना है थोड़ा तेल उड़ाना है स्पोर्ट्स मोड लगा दिया यह देखो वह तीसरा गेर है भाई उड़ रही है अब तो ही हावा में बहुत बढ़िया यार अला कि भाई यह वो है 138 भी एचपी महले 140 वाली जो आती थी ना वो है 170 वाली में तो देखो बहुत पावर है पर 170 वाली में भी जो है ना manual वाली जो है उसमें भी यह दिक्कत है कि अब जैसे मोड वोड पे दूसरे गेर में है ना हम इसको निकाल नी सकते है अब जैसे second में मैंने निकाल दी क्योंकि जो है momentum बना हुआ था मेरा पर अगर वह ऐसे निकाल लिए हो ना भाई यह न उठेगी और भाई पेट्रोल जो इसका डीजल है ना भाई वो भी 140 के आसपास इसका इंडिकेशन आ जाती है जैसे अब भाई गर में दूसरी भी गाड़ी आ है वर्ना होगी फोर्चुनर होगी उसमें तो भाई 50 या 60 के आसपास आती है इंडिकेशन इसमें 140 पर जाती है कि भाई अपना डीजल दल वालो मतलब जे पैली खाली करवाने की वोर्निंग देती है ठीक है स्पोर्ट्स मोड पर देखो भाई चलाने में सबसे ज़्यादा मज़ा आता है जैसे 140 भी एचपी है ना तो सड़े 140 भी एचपी है तो उसमें देखो स्पोर्ट्स मोड भी मज़ा आता है पर भाई है जो स्पोर्ट्स मोड पर भी रखना जिगराई जी है क्योंकि स्पोर् और वीडियो चाहते हो इस गाड़ी पे तो भाई बता देना हम जल्दी से जल्दी आपके लिए लेकर आएंगे लोकल में इसकी माहिलेज है भाई ये जैसे जाज़तर या तो रोतक होगी गुड़गाओं होगी चंडीर रहती है तो वहाँ पे जो है लोकल 13-14 दे देती है य भाई हाइवे पे ये 17-18 देती है जिसमें हम 90-90-110 भी चली जाए हाला कि मैं अपना खुझ का एक्सपिरियंस से बता रहा हूँ ये तो कि 17-18 दे देगी है और भाई मेरे ख्याल से 17-18 तो बहुत है यार इस गाड़ी के इसाब से अब जैसे मेरे को तीसरे गेर लगाने मेटर लग रहा था अब कोई और गाड़ी होती है अला कि इसमें पावर के दिक्कत नहीं है इसमें अलगी दिक्कत है ये एरियर में ही दिक्कत वेट इतना है या क्या है भाई गाड़ी नहीं उठती है तीसरे गेर में जैसे कहीं मेरा कल से चलाने का मन हो रहा था पर वही है ना कल मैं कोई और काम में लग गया था भई अब मैं सोच रहा हूं अब आपको होगे भाई इतनी बगात ली इतनी चला के तो दिखा दी अब हमारी इतने और मजे मतलो अब हमको यह बताओ कितने पैसे टाटा वालों को दे कर आए तो यह बर चेक अप हुआ था तो एक तरह से यह मानलो चेक अप के और जो मैं इसमें एक दो काम कराया था उसके मैं पैसे बताने वाला हूँ जब हमारी 60,000 चल जाएगी गड़ी उस टाइम पर मैं इसकी सर्विस कराने वाला हूँ तब जो है आपको फिर मैं बताने वाला की सर्विस कराने आ रा है तो चल इनका बिल बंदवाई देते हैं की सर्विस करवा के इनका बढ़िया बानते हैं और 10,000 किलोमीटर का दे फिर आएंगे भई ये तो चीज देखिए मैंने इन्होंने ये काम नहीं करा इन्होंने गाड़ी नहोंने अपने कम्पियूटर में आपकी तो 43,000 पे होई थी फिर मेरे पास पिछली सर्वीस का भी बिल था तो उन्होंने उसमें देखा चाँ चाँ यह हुआ था यह हुआ था ठीक है तो बोले सर अभी तो ठीक होगी गाड़ी वैसे हम चेक अप करा देते हैं फिर हमने बताया कि थोड़ी परफॉर्मेंस में दिक्कत है क्योंकि भी लगदाक से होके आई है तो थोड़ा इंजन जो है वो चोख हो जाता है भाई आपको पता ही है वहाँ दूल मिट्टी में तो एबर आप इसका चेक अप भी कर लेना और वो EGR जो है भाई EGR भाई मैंने अपनी वरना की जब 40,000 किलोमेटर पर करा लिजी तो उसके अलग यह गाड़ी मुझा वाँ पर मनाली साइड और जो है काफी बार जा चुकी है तो मुझा घूमती रहती है गाड़ी के रनिंग बहुत है बढ़िया है हाईवे रनिंग भी है मिट्टी बिट्टी ओफ रोडिंग हर तरह की रनिंग जो है हम इस घाड़ी से करते रहते हैं रफली में तो मेरे यह था भाई कि जब इतनी दिक्कत आ रही है मैं थोड़ी परफॉरमेंस जो है मैं इतना मजा नहीं आ रहा गाड़ी चलाने में तो क्यों ना इसकी EGR जो है वो क्लीन कराईज है तो वो हमने सारा काम कराया था तो मैं पहले बता रहा हूँ तो यह इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि थोड़ा प्लस मेरे को पॉजिटिव जो है एक बड़िया बात जो है वो मेरे कोई कंपनी की लगी कि भाई करस्टमर को पागल नहीं बनाते है यह जैनुवन जो है वो बात बताते है अब बताता है हमारा क्या खर्चा है तो भाई यह मैंने सबसे पहला काम कराया था अपने वाईपर जो मेरा रियर वाईपर था ना पिछे वाला वह भाई खराब हो गया था वह साइड से उखड़ गया था जो इसकी रबड़ है वो निकल गी थी तो वह चेंज हुआ है भाई वन जीरो एट फोर रुपीस का उसके बाद यह लगा है सर्विस प्लस यह मैंने यह लैप्टॉप बगाया होगा उन्होंने शायद यह इनका ऐसा कुछ है चारसु रुपे का चारसु तेरा चारसु तेरा माइनर सर्विस एवरी सेवन थाउजन मलब जो पंदरा अजार प हमारा बिल बना था फाइनल लेवर 3,016 फिर 18% जीएस्ट उन लेवर 460 तो 4100 माइनस 0.08 का डिसकाउंट थोड़ा बोट इसकाउंट भाई उन्होंने कर भी दिया था मोटा मोटा मालो 4000 रुपे का कर्चा हुआ है मेरा फिलाल अब धिक्कत क्या है वो बता देता हूं भाई दिककत जो पहले भी थी और अभी बीच बीच में आरही है रही है ना कि भाई इंडियन गाडि लो देखो भाई मैं अभी भी कहह रहा हूं इंडियन गाडि लो आप को बढ़ियालेगी ठीग ए महींद्रा टाटाउन जी लो पर अभी इस गाड़ी में दिक्कत गई है कि ए जए बाए पहले मैंने पूरी पूर चैनल ही इस पे मैंने कितनी वीडियो डाली थी कि भाई प्यूर्झ थरreiben कोई लाइट नहीं आ रही थिंटार लेस बाए और इसको करूंगा एको लग गया यह लग गया बहुत बढ़िया बेट मोड लग गया रफ भी लग गया अभी यह सारे लग रहे हैं अभी की बात बता रहा हूँ मैं अभी भाई मैं स्पेशल अपने तोड़ा गर से दूर आया था अब मैं रास्ते में आने लग रहा था ना तो मैं सोच रहा था सीटी मोड पे है चल मैं इसको स्पोर्ट मोड पे लगा लेता हूँ भाई वो मेरे फोन में बैटरी कम थे मैंने फोन चार्जिंग पे लगा रहा था फोन बंदी पड़ा था मेरा मैं ओन करा इतने हमें पहुची गया मैं अब क्या गरूँ अब तो चली गई हो लाइट हुआ क्या बीच में मैं इसको स्पोर्स मोड पर डाल रहा हूं तो एक माल फंक्शन का कोई कोई एरर आता है और गाड़ी में कोई मोड ही नहीं लग रहा है जैसे पहले हुआ था मेरा अब फेर हो गया उसके बाद मैंने गाड़ी है यह वीडियो बनाने से पहले पांच मिनट बंद कर दी अब देख लो मोड लग रहे हैं तो ऐसी ऐसी में दिक्कत है भाई मेरे को हना झालवल जो मेरा एक्सपेरिंश है भाई अभी तक इस डिलिर सिप से देखो भाई चंडिगट वाला है बमके साथ तो में राम राम मेरा बढ़ी आनी भाई एक्सपेरिंस साफसी बात है पर रोतक वालों से तो बहुत बढ़ी है दस में से मैं साधे आठ नंबर दूगा भ जो है वीडियो बढ़िया लगी होगी बढ़िया लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके जरूर बताना वो माल फंक्शन वाला क्या कुछ चलता है अगर कोई हैरियर ओनर हो या किसी को इसकी नॉलिज हो तो भाई मेरे को तो देखो पर्टिकल इस उसका पत अगर किसी को भी अपनी गाड़ी की सर्विस या कुछ भी करवाना तो आप राज मोटर से आ रहो तक में जा सकते हो जाके अपनी गाड़ी की सर्विस करा सकते हो मिलते हैं आप से एक ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई